नमस्ते दोस्तों उजल केचल मैं आपका बहुत बहुत सवागत है आज के अपने पिट भर के खाओ और खिला और इसे पे मसाला क्यूब्स इस क्यूब्स को बनाने के लिए ट्रॉट टाइम लगता है लेकिन एक बार आप उसको बना के रिफ्रिज में रख दीजिए और इसको बार मारी उसकी जिए आप जो सब्ची है मिंटों में बनके रेडी हो जाएंगे इसे बनाना बहुत आसन होता है और इसको यूज करने के लिए आप बहुत जल्स को यूज कर सकते हैं आपके घर बर महमाना आता है या कुछ आपको घर बर रहे थी है शुब्य टिफिन बनने की तो उस समय आप इसको यूज कर सकते हो पर इसे सब बहुत बढ़िया बनते है चले पर श्टार्ट करते हैं अपने मसारा क्यूब्स इसकी लिए हमने प्याज है घर दिया आदा कीदली है उसको ज़ु सिंश कर सकते हों अदा足-टेश-पत्ति लें लें लिजे बंफूर्त का पोहा लिजे ऑच्छा आते आपने हिसाब से और काली विलाइची लिए आठ पीस दो इंच दालचीनी के टुखड़ी ले लिए और सब्जे की बहुत बढ़िया टेस्ट और वहाती है इसलिए आपको दालचीनी यूज़ करना है उसको अच्छी तरह से काटके आपको भूल लेना है म्राउन होने तक लिए और बिल आइकन क्लिक कीज़े ताकि नहीं कोई रेसिवी बनती है सबसे पहले आप तब पहुश सके पास से दस मिनिट के दर आपका प्याज भून के रिडियो हो जाता है देखिए हमारा प्याज भून हो गया है तब आपके एस्टर फ्लेम बन कर सकते हो जो हमने ना अच्छी बन जाएंगी दाल चीन हमने भून लिये उसके साथ जो अच्छी तरसे भून लेना है आपको वह उसको अच्छी तरसे भून लीजे देखिए पहा भूनने कब इस तरह से बहुत बढ़ीया देखता है तक रंची कर नची हो जाता है वह जो हमने प्याज लिया थ सब अभ게 डिच में लगती हैं बहुत ही बड़ी है हमारे मसाले के रेडी हो गए अभी हम प्याइच को बारिक पेस्ट करने वाले कि आफ जो मसल अब सब कर लेंगा करने मान जो पहा लिय नहीं पीट कर लेंगे सब मसाले अच्छतर से बारिक होने के बाद फुरसा नमक विसकत मिला ही यह नमक से जाला दिन टिकते हैं नमक के साथ उसको फिर से एक बारिक कर लीजिए इसके सब मसाले अपने बारिक हो गए बहुत ही बड़ी अपने फाइन पेस्ट हो गई है फ्रिजर के अंदर आइस बन बनके रेडियो हो जाएंगे देखिए हमने सब मसाला भरने के बाद इस तरह से थप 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 आई है और फिर उसको फ्रिजर में ट्रास्फर कर दीजिए लगबग 6-8 गंटे रखने के बाद इस तरह से अपने मसाले क्यूब्स बनके रेडियो हो जाते है फिर आप उसको इसे निकाल सकते हो उसको बरतन में या एक जार में इसको ट्रास्फर कीजिए बहुत ही बड़ी आपने मसाले की बनके रेडियो हो गये इसको आप इसको रखने के बाद लगबग एक मनें तक इसको यूज कर सकते हो याई आपके जो हर सब्सक्राइब बनने वाले हैं आप कर दिया है बहुत ही बड़ी आपने मसालों की बनके रेडियो हो गए इसको मैं यम्मी यम्मी टेस्टी तेस्टी और आसानी सब्जी बनके रेडियो हो जाएंगी जो आपको खुश करेंगे आपके घरवालों को खुश कर देंगी जन्देश से आपके इस ट्राय कीजिए और आपका काम घंटों का में कीजिए आप सब घंटों की में बन जाएंगे आपने हमारा वीडियो एंड तक देखा इसके लिए अपको बहुत बहुत धन्यवाद फिर मिलेंगे नए ने टेस्ट के साथ नए ने वीडियो के साथ तब तक लिए बाई बाई थैंक्यों टेक किया कर देखी कुकिंग